राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कैल्शियम क्लोराइड कि आखिरकार कैल्शियम क्लोराइड क्या है, ये सस्ता होने के साथ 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 अच्छा कैसे है, इसकी कितनी मात्रा हम अपनी फसलों में डाल सकते हैं, फसलों में यदि हम इसे डालते हैं तो इसके क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलेंगे, क्या इसकी स्प्रे में डोज रहेगी, क्या इसकी यदि हम जड़ों के पास में डालते हैं क्या डोज रहेगी, इसके साथ हम किसी अन्य खाद को, किसी अन्य फर्टिलाइज़र को मिला करके डाल सकते हैं या फिर नहीं। संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे कि आपको एक सही और शानदार जानकारी किसान भाइयों मिल सके। किसान भाइयों, कैल्शियम क्लोराइड जो है ये एक ऐसा खाद है कि यदि इसका उपयोग हम अपनी फसलों के अंदर करते हैं तो हमारी जो फसल होती है वो हरी भरी होनी शुरू हो जाती है। जिस तरीके से कैल्शियम नाइट्रेट आता है तो कैल्शियम नाइट्रेट के अंदर आपको दो चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक तो किसान भाई उसके अंदर आपको नाइट्रोजन देखने को मिल जाती है जो नाइट्रेट फॉर्म में होती है, जो लगभग साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास देखने को मिल जाती है, और उसके अंदर जो कैल्शियम की मात्रा होती है वो लगभग किसान भाइयों साढ़े अट्ठारह परसेंट के आसपास देखने को मिलती है। वहीं जो हमारा कैल्शियम क्लोराइड है इसके अंदर किसान भाइयों कैल्शियम की जो मात्रा है वो लगभग 25% के आसपास देखने को मिल जाती है, लेकिन इसके अंदर नाइट्रोजन का कोई भी तत्व देखने को नहीं मिलता। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको कैल्शियम ही देखने को मिलता है। तो उसके अंदर दोनों चीज़ें हैं और इसके अंदर ये सिर्फ कैल्शियम कैल्शियम दिया गया है। इसके क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं वो मैं आगे आपको बता देता हूँ। जब कैल्शियम क्लोराइड का उपयोग आप अपनी फसलों के अंदर करते हैं तो ये नई-नई शाखाओं का, नई-नई ब्रांचेस का निर्माण करना शुरू कर देता है, सेल डिवीजन बढ़ानी शुरू कर देता है। यदि मान लीजिए आपने इसका उपयोग अपनी फसलों के अंदर किया तो हमारी फसल अच्छी तरीके से ग्रोथ करना शुरू कर देती है। यदि उसके अंदर कैल्शियम की कमी चल रही थी तो फसल अच्छी तरीके से बढ़वार नहीं करती है, और जैसे ही आप कैल्शियम क्लोराइड का उपयोग करेंगे आपकी फसल अच्छी तरीके से बढ़वार करना शुरू कर देती है, नई नई शाखाओं का निर्माण होना शुरू हो जाता है। यदि हमारी फसल कहीं पर ऊँची और कहीं पर नीची होती है तो किसान भाई उसे भी ये मेंटेन करके एक बराबर करके चलता है। साथ ही साथ हमारी जो फसल होती है लगातार चमकदार बनी रहती है। फसल की पैदावार में भी आपको लगभग 15 से लेकर 20% तक की बढ़ोतरी देखने को मिल जाएगी। इसका उपयोग करने के बाद जो हमारे फल होते हैं, फलों का साइज बढ़ना शुरू हो जाता है। मान लीजिए गन्ने की फसल है तो गन्ने के अंदर सुक्रोज की मात्रा बढ़नी शुरू हो जाएगी, गन्ना आपका फूलना शुरू हो जाएगा। और जिस समय पर किसान भाई दाने भराव का समय आता है उस समय पर यदि हम इसका उपयोग करते हैं तो दाना भराव करने में भी इसके काफ़ी ज़्यादा फायदे आपको देखने को मिल जाते हैं। यानी कि फुलाव का कार्य एक तरीके से आप इसे कह सकते हैं कि ये फुलाव का कार्य करता है। तो इस तरीके से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बात करते हैं कौन-कौन सी फसलों में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इसका उपयोग आप लगभग लगभग सभी फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे तोरी हो, लौकी हो, भिंडी हो, गन्ना हो, धान हो, गेहूं हो, बैंगन हो, शिमला मिर्च हो, किसी भी फसल में आप इसका उपयोग करेंगे सिर्फ और सिर्फ आपको इसके फ़ायदे ही देखने को मिलेंगे, नुकसान इसके देखने को नहीं मिलते हैं। बात कर लेते हैं इसकी डोज की।
इसकी कितनी डोज हमें लेनी है। तो इसकी डोज की बात करूं तो यदि हम करते हैं स्प्रे, स्प्रे करने वाली कंडीशन में 500 ग्राम से लेकर के 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका स्प्रे करेंगे, बेहतरीन रिजल्ट ये निकाल करके दे सकता है। 500 ग्राम की मात्रा आपको वहाँ पर लेनी है जहाँ पर आपकी फसलें हल्की हैं, छोटी फसल है। और यदि आपकी बड़ी फसल है, गन्ने की फसल हो गई है, धान की फसल हो गई है, इन फसलों में आप 750 ग्राम से लेकर के 1 किलोग्राम के आसपास तक ले सकते हैं। अपनी फसल के हिसाब से आपको लेना है और इसका स्प्रे आप करेंगे, बेहतरीन रिजल्ट ये आपको निकाल करके दे सकता है। बात करते हैं यदि आप इसे जड़ों के पास में डालना चाहते हैं तो जड़ों के पास में डालेंगे तो इसकी कितनी मात्रा हमें लेनी है। तो जड़ों के पास में किसान भाइयों 2 किलोग्राम से लेकर के 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसे जड़ों के पास में डाल सकते हैं। छोटी फसल है तो 2 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, गन्ने जैसी बड़ी फसल है, हार्ड फसल है तो 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसे जड़ों के पास में डाल सकते हैं। लेकिन इसके साथ में आप जो है बोरोन मिक्स कर सकते हैं, इसके साथ में आप यूरिया भी मिक्स कर सकते हैं, इसके साथ में आप सागरिका भी मिक्स कर सकते हैं और भी अन्य खाद आप इसके साथ मिक्स कर सकते हैं। जिन खादों को हम कैल्शियम नाइट्रेट के साथ मिला करके अंदर नहीं डाल सकते, उन खादों को यदि आप इसके साथ मिला करके डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। ये सिर्फ फ़ायदे ही फ़ायदे आपको निकाल करके देगा। तो सबसे बड़ा बेनिफिट इसका रहता है ये। तो कॉम्बिनेशन में आप कुछ भी मिला लीजिए, बेहतरीन फ़ायदे देखने को मिलेंगे। यदि मैं बोरोन की बात करूँ तो 2 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप बोरोन इसके अंदर मिक्स करके इसका उपयोग करते हैं तो बेस्ट रिजल्ट ये आपको निकाल करके दे सकता है। तो इस तरीके से आप इसका उपयोग करेंगे तो शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं इसके टाइम डालने की, किसे डालने का बिल्कुल सही और सटीक समय क्या रहता है। तो जैसे मान लीजिए आपने अपनी फसल कोई भी बोई तो उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ से लेकर के और जब हमारी फसल बिल्कुल पकने की अवधि तक आ जाती है उससे लगभग एक महीने पहले तक आप इसका उपयोग कर सकते हैं। मतलब कहने का यह कि यदि मान लीजिए फसल के ऊपर फूल बनने शुरू हो रहे हैं तो फूल बनने से पहले यदि आप इसका स्प्रे करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट निकाल करके दे सकता है। नीचे तो आप फूल बनने के समय पर भी डालते हैं तब भी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना कि यदि आपको अपनी फसल के अंदर, अपने फलों के अंदर फुलाव आपको चाहिए तो फुलाव के लिए आप इसका उपयोग कीजिए, और भी शानदार और, और भी अच्छे रिजल्ट आपको निकाल करके दे सकता है। बात कर लेते हैं इसकी कीमत की, तो इसकी जो मार्केट में कीमत आपको देखने को मिलेगी लगभग 130 से लेकर के 140 रुपये के आसपास का 1 किलोग्राम का पैक आपको देखने को मिल जाता है। आपके यहाँ पर इसकी क्या कीमत है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। उम्मीद है ये वीडियो मेरे किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।